नमस्कारम, this is Deepak Tiwari and I welcome you all to Swan Institute. कुछ एक वर्ड्स देखेंगे इसमें हम। The first one is intentionally, यानी कि जानबूझकर। जानबूझकर और भी वर्ड्स बोलते हैं जैसे नोइंगली, डेलिबरेटली और विलिंगली, इन सब का मतलब भी जानबूझकर ही होता है। अगला है अनइंटेंशनली, इसका मतलब है अनजाने में। अगला है एंगरली, एंगरली का मतलब होता है गुस्से में, क्रोध में। अगला है कामली, शांति से। मैडली, दिलो जान से, बेतहा, जिसको बोलते हैं दैट इज़ कॉल्ड मैडली। अगला है टाइटली, यानी कसकर, जोर से। क्लियरली, साफ साफ। फॉर्चुनेटली, यानी सौभाग्य से, और अनफॉर्चुनेटली यानी दुर्भाग्य से। अगला है डीपली, यानी गहराई से। ईजिली यानी कि आसानी से। फाइनली यानी आखिरकार। प्रोबेबली यानी शायद या फिर संभवतः बोलते हैं, जिसके चांसेस ज़्यादा होने का। शायद को मे भी, भी बोल देते हैं और परहैप्स भी बोल देते हैं, पर वहाँ पे चांसेस कम होते हैं परहैप्स में और मे बी में। पर प्रोबेबली का मतलब है कि शायद होने वाला, लेकिन उसके चांस हमें ज़्यादा लगते हैं। अगला वर्ड है अपने पास सडनली यानी कि अचानक। रूडली यानी बेरुखी से। पोलाइटली अदाब से, विनम्रता से, नम्रता से। अगला है क्विकली यानी कि जल्दी जल्दी। स्लोली धीरे धीरे। फ्रीक्वेंटली यानी कि बार बार। वैसे अगेन एंड अगेन का भी यूज़ कर देते हैं, इसका मतलब भी बार बार होता है। केयरफुली यानी सावधानी से। रेकलेसली या फिर केयरलेसली का मतलब है लापरवाही से। साइलेंटली या फिर क्वाइटली का मतलब है चुपचाप। और इमीडिएटली यानी कि तुरंत या फिर फ़ौरन। और ईगरली यानी कि ईगरली का मतलब होता है बेसब्री से, ईगरली बोलते हैं इसे। और अगला यहाँ पे हम वर्ड ख़त्म कर देते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till there bye bye and take care.